आग लगने की घटना सामने आई है आगरा के भंडाई रेलवे स्टेशन पर पताल कुट एक्सप्रेस में आग लगने से हलकम मच गया बताया जा रहा है कि ट्रेन मतुरा से जहांसी की ओर आ रही थी तभी दो जनरल बोगियों में आग लग गई आग लगते ही मौके पर चीक फुकार मच गई कुछ यात्रियों ने खिड़की से भी कूट कर अपनी जान बचाई है ऐसी खबरे सामने आ रही है आपको बता जी कि घटना बुद्धवार को दोपहर में हुई है जहां वांडाई रेलिवे स्टेशन के पास पाताल कोट एक्सप्रेस में आग लग गई थी आग लगते ही ट्रेन रोग भी दे गई यात्रियों को बाहर सुरक्षित निकाला गया वहीं फायर ब्रिगेट की टीम को ततकाल इसकी जानकारी दी गई गनिमत रही कि हाथसे में कोई जनहानी नहीं हुई है हाला कि कई यात्रियों के जुलस्तने की खबर जरूर सामने आ रही है फिलहाल फायर ब्रिगेट की टीम ने आग पर काबू पा लिया है अभी आग लगने के कारणों का पता नहीं चल सका है वही ट्रेन की दो बोगियों में आग लगने से रूट पर आवा जाही बाधित हो गया है रेलवे रूट किलियर करवाने और हाथसे की जाच में जुट गई है प्राब जानकारी के मताबिक ट्रेन आगरा केंट रेलवे स्टेशन पहुँची थी और फिर वहां से वह ट्रेन जासी के लिए रवाना हुई थी कुछ किलो मीटर दूर जाने के बाद ट्रेन की जनरल बोगी में धुआ और आगी की लप्टे निकलते हुए दिखाई दी जिसके बाद यातिरियों में चीक पुकार मच गई खबर मिलते ही ड्राइवर ने ट्रेन रोग दी और कंट्रोल रूम को इसकी जानकारी दी हलाकि ट्रेन की दो बोगिया ये पूरी तरह से जल गई है और कुछ लोगों के जुलस्ते की भी खबर सामने आ रही है आप दूसरा में गलावरेन बड़ी है करें कारा में रहा है हां सब ठीक है हम बहुत तीछे हैं अंसर हम बहुत बहुत प्शे हैं झाल झाल